उत्तराखंड के उधम सिंह नगर जिले के रुद्रपुर क्षेत्र में सामाजिक माहौल बिगाड़ने के प्रयास में गगन ज्योति बारात घर के सामने शरारती तत्वों ने खाली प्लॉट पर गौवंश काटकर फेंक दिया। चुनाव से पहले माहौल खराब करने की नीयत से किए गए इस हरकत के बाद क्षेत्र में हिंदूवादी संगठन भड़क उठे। लोगों ने मौके पर पहुंचकर पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। भाजपा विधायक राजकुमार ठुकराल का कांग्रेसियों के बीच विवाद भी हुआ। तनाव की स्थिति को देखते हुए मौके पर भारी पुलिस बल तैनात किया गया। इधर पुलिस ने गौवंश को ले जाने की कोशिश की तो लोगों ने हंगामा खड़ा कर दिया। पुलिस से नोकझोंक भी हुई। बाद में मौके पर एसएसपी दिलीप सिंह कुंवर भी पहुँच गए। हिंदू संगठनों ने पुलिस से दोषियों की गिरफ्तारी की मांग की। एसएसपी ने आक्रोशित लोगों को काफी समझाने की कोशिश की, मगर लोग दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग पर अड़े रहे। रुद्रपुर के गगन ज्योति बारात घर के सामने खाली पड़े एक प्लॉट में कटे शव के मिलने के बाद गौरक्षा सेवा दल और हिंदूवादी संगठनों से जुड़े लोग मौके पर पहुँचे और जमकर हंगामा किया। घटना के बाद भाजपा विधायक राजकुमार ठुकराल ने घटना का खुलासा 24 घंटे के भीतर करने की मांग की। एसएसपी दलीप सिंह कुंवर समेत भारी पुलिस बल द्वारा आक्रोशित लोगों को शांत कराने के प्रयास के बावजूद माहौल लगातार तनावपूर्ण बना हुआ था। हालाँकि एसएसपी दलीप सिंह कुंवर लगातार स्थानीय लोगों से शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील करते रहे। एसएसपी ने मामले में जल्द से जल्द दोषियों की गिरफ्तारी का दावा किया। उन्होंने घटना को लेकर क्षेत्र का माहौल को खराब करने की कोशिशों में जुटे लोगों को चेतावनी देते हुए कहा कि इस आपराधिक घटना का खुलासा करने और अभियुक्तों की पहचान कर उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस प्रयास कर रही है, लेकिन इस घटना की आड़ में अफवाह फैलाकर क्षेत्र में अशांति फैलाने वालों को किसी सूरत में नहीं बख्शा जाएगा।
पहले तो उसका पीएम करा दे रहे हैं, उसका जो सम्मान के साथ जो है पीएम करा दे रहे हैं। पीएम के बाद जो है इसका जो दाह संस्कार ये लोग करने की बात कर रहे हैं, अपने हिसाब से करेंगे, उसमें भी हमारा पूरा प्रबंधन रहेगा। और तत्काल इसमें जो है इस मामले में एफ I R दर्ज कर करके पूरा जो भी हमारे साक्ष्य यहाँ पर उपलब्ध हैं इसके आसपास, घटनास्थल आसपास और पूरे रूट में, उसको लापरवाही के, के जिससे उसको तुरंत मैंने लाइन हाजिर कर दिया है। हमारी टीमें लगी हुई हैं, इसका हम बहुत जल्दी खुलासा कर देंगे। हाँ, टाइम जो दे रखा, ठीक है।
एसएसपी द्वारा 24 घंटे में मामले का पर्दाफाश करने के आश्वासन के बाद गौवंश को पुलिस ने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया, जिसके बाद पुलिस ने राहत की सांस ली। वहीं मामले की गंभीरता को देखते हुए जिलाधिकारी उधम सिंह नगर युगल किशोर पंत ने इलाके में इंटरनेट सेवाएँ 24 घंटे के लिए बंद करा दी।